जब जब भारत में वीरों की कथा सुनाई जाएगी, जब जब भारत में वीरों की कथा सुनाई जाएगी, रेजांगला की गौरव गाथा सबसे पहले आएगी। वीर अहीरों की वो गाथा आंखें नम कर जाएगी। हवा पहाड़ी बलिदानों के, हवा पहाड़ी बलिदानों के जब जब गीत सुनाएगी, यादव कुल के दीवानों को शत शत शीश झुकाएगी। वीर अहीरों की वो गाथा आंखें नम कर जाएगी।
रेजांगला के वीर 114 अहीर सैनिकों की शहादत की पवित्र मिट्टी झारखंड आई है। हमें नाज है यदुकुल के वीर शहीद जवानों पर। आइए प्रदेश यादव महासभा की ओर से आयोजित सभी जिलों में 18 नवंबर को रेजांगला गौरव गाथा पदयात्रा में शामिल होकर अहीर रेजिमेंट की मांग को बुलंद करें। जय यादव, जय माधव।
शौर्य दिवस के उपलक्ष्य में अहीर रेजिमेंट का डिमांड के लिए रेजांगला से 114 वीर अहीरों की शहादत वाली मिट्टी हम सबों के बीच में आई है। हम सभी लोगों से आग्रह करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अहीर रेजिमेंट की मांग को लेकर 18 नवंबर को अपने जिला मुख्यालय में प्रदेश यादव महासभा के द्वारा जो कार्यक्रम सुनिश्चित की गई है उसको मजबूत तरीके से कार्यक्रम को सफल बनाएं। जय जादव, जय माधव।
कैशकांड में गिरफ्तार हुए कांग्रेस के तीनों विधायकों को कोलकाता हाईकोर्ट ने आज जमानत दे दी है। जमानत मिलने पर इरफान अंसारी ने कहा है कि 3 महीने हम तीनों विधायकों ने बेहद ही कष्ट से गुजारा है। झारखंड विधानसभा का विशेष सत्र में तीनों विधायक शामिल होंगे।
बहुत खुशी का दिन है हमारे लिए, हमारे प्रदेश के लिए और हमारे चाहने वालों के लिए और हमारे मतदाताओं के लिए। हमें भरोसा है हमारे न्यायिक व्यवस्था पर और निश्चित तौर से हमें न्याय मिला है। मैं बहुत ज़्यादा नहीं कहना चाहूँगा। मैं हमारे शुभचिंतकों को धन्यवाद देना चाहूँगा, हमारे मतदाताओं को धन्यवाद देना चाहूँगा जिन्होंने अभी तक हम पर विश्वास किया।
तमाम परेशानियां थी हमारे पास में, आज कम से कम उस परेशानियां से हम निकल गए हैं। और मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करना चाहता हूं माननीय उच्च न्यायालय जी का, जिन्होंने कहा कि ऐसा कोई मामला नहीं है कि सरकार को गिराया जा रहा था। पैसा मिलना वो आपका अपना मामला है। हर कोई आज छोटे व्यापारी बड़े व्यापारी 10 लाख 15 लाख रुपया लेकर के आज घूमते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि वे कर चोरी कर रहे हैं। वे हम लोगों आयकर का मामला है, हम लोग किसको देंगे। लेकिन जिस प्रकार से हमको, जिस प्रकार से एक जाल बुन करके कुछ माफिया किस्म के लोग जो सरकार को गुमराह करके, सरकार के लोगों को, कैबिनेट को गुमराह करके अपना जो निजी स्वार्थ साधने में लगे हुए थे, वो दिखा भी अभी हाल के दिनों में, आने वाले दिनों में जो जिसके लिए गड्ढा खोदता है उस गड्ढा में स्वयं गिरता है। मैं ये कहना चाहता हूँ।
मैं पहले से मैंने कहा था कि हम लोगों ने कोई Crime नहीं किया, हम लोग बेगुनाह हैं। आज न्याय की जीत मिली है, हम लोग बेदाग साफ होकर हम लोग जा रहे हैं। इससे पहले भी हम लोग को बेल मिला था, लेकिन कुछ कंडीशन लगा दिया गया था कि आप कलकत्ता के एरिया के अंदर ही रह सकते हैं। आज इंटरिम बेल खत्म हो गई, आज परमानेंट बेल हम लोग ग्रांट हुआ है। मैं अपनी ओर से झारखंड वासियों का, तमाम लोगों का मैं आभार व्यक्त करता हूं कि मेरे बुरे दिन में मेरे साथ खड़े रहे और मुझे यकीन था कि हम लोग सच साबित होगा और हम लोग बेदाग निकलेंगे। आज कोर्ट ने भी कहा कि नहीं, हम लोग सरकार गिराने में हमारी कोई भूमिका नहीं थी, ये वर्डिक्ट में है, ये बयान हाईकोर्ट के जजमेंट में है। तो मैं ये कहूँगा कि जिसने भी हम बेगुनाहों को फंसाने का काम किया, ये अच्छी परंपरा नहीं है।
मिनी लंदन मैकलुस्कीगंज प्रकृति की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार। आइए अपने यादगार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में। राजधानी रांची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन।
जब टूटती है आस, जब थकती है सांस, जब रूठते हैं अपने, मुंह मोड़ता है जमाना, जब अंगड़ाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिट निशान। देखिए मेरे साथ संघर्ष की दास्तां।